Hello friend, welcome back to AC TRADING GYAN। तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं jp power share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं jp power का चार्ट आपके सामने लगा रखा है। जो चार्ट यहाँ पर आपके सामने प्रेजेंट किया है यह है वीकली कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक वीक को रिप्रेजेंट करते हुए आपको शो कर रही है। अब मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा एक यहाँ पर जो ट्रेंड बना हुआ है उस ट्रेंड को ये स्टॉक कितना बढ़िया तरीके से फॉलो कर रहा है, तो हमें कहाँ पर फ्रेश एंट्री लेना चाहिए, क्या टारगेट और क्या स्टॉप लॉस हमें रखना चाहिए, सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना वक्त गवाए स्टार्ट करते हैं अपने टेक्निकल एनालिसिस को। यहाँ पर देखिएगा ये जो स्टॉक है इसको यहाँ से अगर हम देखें ये कौन सा प्राइस पॉइंट चल रहा है तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा दो रुपये पचास पैसे का प्राइस पॉइंट है, बहुत नीचे का ये प्राइस पॉइंट है। यहाँ से और भी नीचे स्टॉक हमें जाता हुआ दिखाई दिया, ये देख सकते हैं आप। इसके स्टॉक में आती है रिकवरी और यहाँ पे दो रुपये पचास पैसे के प्राइस पॉइंट को तोड़ करके दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की ग्रीन लाइन जो है वहां पर रेजिस्टेंस फेस करता हुआ हमें दिखाई देता है, ये देखिएगा। इसके बाद स्टॉक में फिर से आती है गिरावट और ये गिरावट स्टॉक को कंसोलिडेट करते हुए धीरे धीरे यहाँ पे लेके गई है वापस दो रुपये पचास पैसे पे ही कंसोलिडेट करते हुए हमें दिखी है। यहाँ पर एक कंसोलिडेशन कहेंगे, इसे हम गिरावट नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ पर धीरे धीरे स्टॉक ने बहुत ही नैरो रेंज को यहाँ पे कायम रखा और कंटिन्यू क्या करा, दो रुपये पचास पैसे के इर्द गिर्द स्टॉक यहाँ पर घूमता हुआ हमें दिखाई दिया। उसका स्टॉक तेजी से ऊपर की तरफ गया, दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ब्रेकआउट करके स्टॉक ऊपर जाता है और यहाँ पर चार रुपये साढ़े चार रुपये तक जाने की कोशिश करता है। फिर से स्टॉक नीचे की तरफ लौट करके आ जाता है। अब फाइनली इसने फिर सपोर्ट जनरेट कर दिया और ये सपोर्ट कहाँ जनरेट किया है तो आप देखेंगे ये वापस से वही लेवल है दो रुपये पचास पैसे का, जहां पर स्टॉक ने क्या किया था, कंसोलिडेशन किया था। ये देखिएगा ये कंसोलिडेशन का जोन है और ये वही वाला लेवल है जहां पर सपोर्ट लिया है। बस इस सपोर्ट को लेने के बाद स्टॉक ने तेजी से यहाँ पर ऊपर की तरफ गया और कहाँ तक की तेजी दिखाई है तो इस बार स्टॉक यहाँ पर आप देखेंगे लगभग लगभग सात रुपए के आसपास जाने की स्टॉक ने यहाँ से कोशिश की है। इसे कहते हैं बिग मूव। अभी तक इसके अंदर छोटे मूव आ रहे थे, अब इसके अंदर बड़े बड़े मूव आना स्टार्ट हो जाते हैं। फिर स्टॉक नीचे की तरफ गया। अब जहां पर पहले रेजिस्टेंस लिया था उसे देखिएगा, ये कौन सी लाइन है, दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लाइन है जहां पर रेजिस्टेंस लिया था। अब ये देखिए सपोर्ट को, ये सपोर्ट कहां लिया गया, एग्जैक्ट हमारे सपोर्ट लाइन पे साथ ही में दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे यहां पर स्टॉक सपोर्ट लेता हुआ हमें दिखाई दिया। मतलब जहां पर पहले रेजिस्टेंस लिया था वहां पे सपोर्ट लेने लगा, मतलब इसके अंदर अप ट्रेंड यहां पर लौट चुका। स्टॉक ऊपर की तरफ गया और इस बार फिर से स्टॉक ने यहां पर कोशिश की कि ऊपर की तरफ चले सात रुपए के आसपास, लेकिन वापस से रिजेक्शन आता है और एक बार सपोर्ट का क्या होता है, रिटेस्टिंग होता है। ये देखिए फिर से सपोर्ट को यहाँ पर टेस्ट करने के बाद ये फिर सपोर्ट जनरेट होता है, स्टॉक तेजी से ऊपर की तरफ जाता है और इस बार आपको स्टॉक ग्यारह रुपए के आसपास यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ये देखिएगा कितनी तेजी से स्टॉक यहाँ पर ऊपर की तरफ गया था। इसका स्टॉक में फिर से गिरावट आई और अब जो गिरावट आई है स्टॉक में, ये स्टॉक को कहाँ तक लाती है तो आप देखेंगे नीचे की तरफ साढ़े सात रुपए के भी नीचे स्टॉक यहाँ पर उतरता हुआ आपको दिखाई देता है, छह रुपए के भी नीचे यहाँ पर स्टॉक आने की कोशिश करता है, लेकिन फाइनली क्या हुआ, फिर से ऊपर की तरफ गया और फिर से यहाँ पर रेजिस्टेंस को स्टॉक ने फेस किया है। ये देखिएगा अब अपन रेजिस्टेंस भी काउंट कर लेते हैं। ये देखिएगा रेजिस्टेंस यहाँ पर फेस किया है, एक रेजिस्टेंस स्टॉक ने यहाँ पर फेस किया। सपोर्ट तो कई सारे यहाँ पर बने हैं जो कि हमने कई सारे काउंट भी किए, एक यहाँ पर है, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार सपोर्ट यहाँ पर बन चुके हैं।
स्टॉक में होती है फिर से गिरावट, ये देखिएगा। इस गिरावट के साथ ही स्टॉक जो है यहाँ पर क्या करता है, सपोर्ट जनरेट फिर से कर लेता है। और इस सपोर्ट के बाद जब स्टॉक ऊपर गया तो यहाँ पे फाइनली एक और रेजिस्टेंस स्टॉक ने फेस किया और इस वाले रेजिस्टेंस को फेस करते ही स्टॉक में आ जाती है गिरावट और कंटिन्यू तीन वीक्स यहाँ पर रेड कैंडल बनते हुए हमें दिखाई दे रही है। फिर अब ये कंटिन्यू गिरावट कब तक हो सकती है तो इस पर हम यहाँ पर बता दें कि ये जो ट्रेंड को अगर फॉलो करता है तो इस ट्रेंड के अकॉर्डिंग ये गिरावट आपको वापस से नीचे के सपोर्ट लेवल पर दिख सकती है। प्राइस पॉइंट क्या होगा इस पर अभी कुछ भी कहना मुश्किल होगा, लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो स्टॉक आपको साढ़े सात रुपए के नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। सात रुपए के नीचे तक भी स्टॉक यहाँ पर एक बार फिर से देखने को मिल सकता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप इसे रडार पर रखिए वीकली चार्ट और वीकली चार्ट पे यदि स्टॉक आपको नीचे की ट्रेंड लाइन पे मिलता है सपोर्ट लाइन पे, तब आप इसको बाइंग करके ऊपर की जो सपोर्ट लाइन है यहाँ का टारगेट आप कम से कम रख सकते हैं। और ये वाले टारगेट के साथ अगर आप एंट्री करेंगे तो नीचे की तरफ स्टॉप लॉस रखना होगा। तो क्या है टारगेट प्राइस, तो मैंने टारगेट अगर यहाँ पे लेते हैं, सपोज आपकी एंट्री यहाँ पे सात रुपए पे भी होती है तो टारगेट आपका यहाँ पे निकल कर क्या रहा है दस रुपए पचास पैसे के आसपास का, मतलब साढ़े तीन रुपए का यहाँ पे टारगेट निकल करके आता है। तो नीचे की तरफ मैं आपको रिकमेंड करूंगा वैसे तो आप स्टॉप लॉस ना रखें तो ज्यादा बेस्ट है। उसका कारण क्योंकि अगर स्टॉप लॉस रखेंगे स्टॉप लॉस हंटिंग होना तय है क्योंकि पेनी स्टॉक है। यदि नीचे स्टॉक चलता है, सपोज आप यहाँ पे साढ़े तीन का टारगेट रख रहे हैं, दो रुपए का स्टॉप लॉस रख रहे हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा दो रुपए का स्टॉप लॉस मत रखिए। और यदि दो रुपए से भी डीप स्टॉक अगर गिर जाता है तीन रुपए तक, तब अपने क्वांटिटी को और भी एक्यूमुलेटेड कर लीजिए। क्वांटिटी अगर एक्यूमुलेटेड करेंगे तो आपका प्राइस एवरेज होगा, डेफिनेटली आपको जब भी रिवर्सल आएगा आपको यहाँ पर प्रॉफिट ही होगा। तो ये होता है काम करने का तरीका पेनी स्टॉक में। पेनी स्टॉक में कभी स्टॉप लॉस को छोटा रख के अपने स्टॉप लॉस को हंट कराने से बचना चाहिए। तो फिर मैंने आपको ट्रेंड इसका बता दिया है, एंट्री लेवल बताया है, लगभग सात रुपए के आसपास आपकी एंट्री होगी, साढ़े दस का आपका टारगेट होगा, नीचे की तरफ स्टॉक जाता है तो आपको यहाँ पर क्वांटिटी को एक्यूमुलेट करते रहना है। क्वांटिटी उतनी ही लेना है जितना कि आप क्या कर सके, यहाँ पे क्वांटिटी एक्यूमुलेटेड भी कर सके। फंड आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। अपना पूरा पैसा किसी भी पेनी में स्टॉक में लगाने में आपको बचना चाहिए। किसी भी पेनी स्टॉक में अपना पूरा का पूरा पैसा अपना लगाएं। यहाँ पर क्या करें, एक बास्केट बनाएं जिसके अंदर आपको सभी टाइप के पोजीशन स्टॉक होते हैं। यहाँ पर आपको ये स्टॉक है पेनी स्टॉक में एक अच्छा स्टॉक यहाँ पर निकल करके आता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा यदि ये स्टॉक नीचे की तरफ आपको सात रुपए के आसपास मिलता है तो आप इसके अंदर बाइंग करके ऊपर के तो साढ़े दस रुपए का टारगेट यहाँ पर रख सकते हैं। तो फ्रेंड ये था हमारा jp power share को लेकर के टेक्निकल व्यू। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.